श्रेक गुरुप्रन साहिब जी अंग 1112 में कहते हैं हे प्रभु के हजूरी में बुलाई हुई जीव इस्त्री तेर नहीं करनी चाहिए हे हर वक्त प्रेम रोग में रंगे हुए आत्मिक अडोलता में टिके रहना चाहिए भाव, हे भाई, जो जीव इस्त्री हर वक्त प्रमात्मा के प्यार रंग में रंगी रहती है हे भाई, आत्मिक आनंद में आत्मिक अडोलता में टिके रहना चाहिए यानि किसी अपने उद्यम पर गर्व करके इस बात का शिक्वा नहीं करना चाहिए कि मेरा उद्यम जल्दी सफल क्यों नहीं होता जो भी जीविस्त्री प्रभु का मिलाप हासिल करती है एहंकार दूर करके ही प्रभु में लीन होती है जिसको गुरु मिलाता है वहीं मिलती है वह सदा कायम रहने वाले प्रभु के प्रेम रंग में रंगी रहती है अपने मन के पीछी चलने वाली जनम मरन के चक्रों में पड़ी रहती है हे भाई जैसे जब कोई इस्त्री नाचने लग जाए तो वे घुंगट नहीं करती वैसे ही जो जीव इस्त्री प्रभु प्यार की रहा पर चलती है वे शरीर का मोँ छोड़ के माया से निरलिप हो जाती है हे नानक गुरु के बताय हुए रहा पर चलने वाला मनुश्य सदा अपने जीवन को पड़तालता रहता है उस असल जीवन रहा को अपने विचार मंडल में टिकाए रखता है हे भाई मनमुखक प्रभु जी अनेक करिश्मे करने वाले है मैं उस संदर प्रभु का सदा के लिए गुलाम हूँ हे भाई जिस मनुश्य को गुरु ने अलग प्रभु की सूच बक्ष दी वह मनुश्य उसको छोड़ के किसी और की तलाश नहीं करता हे भाई जब प्रभु की रजा हुई जब प्रभु ने किसी जीव पर क्रिपा की तब गुरु ने उसको अलग प्रभु का ज्यान दिया तब उसको आत्मिक अडोलता में टिक के वह परमात्मा मिल जाता है जो जगत का साहरा है जो सब दाते देने वाला है जो सर्व यापक है और विधाता है सत्नाम शेव आहे गुरू गुरू जी का संदेश फैलाने और एनिमेटेट वीडियोस बनाने में हमारा सहयोग करें जोइन बटन दबाकर हमारे मेंबर बने या थैंक्स बटन दबाएं